चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सिलिकॉन सामग्री में रोधिका वोल्टेज का कारण क्या है? ऑप्शन ए कम परमाणु संख्या, ऑप्शन बी प्रतिरोध बहुत कम है, ऑप्शन सी डोपिंग प्रतिशत अधिक है, ऑप्शन डी बैलेंस इलेक्ट्रॉन केवल दो हैं। तो ऑप्शन ए सही होगा, कम परमाणु संख्या यानी लोअर एटॉमिक नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, सत्य तालिका किस लॉजिक गेट को संदर्भित करती है? ऑप्शन ए है और गेट, ऑप्शन बी है not gate, option C है एंड गेट, ऑप्शन डी है नॉर गेट। जल्दी बताइए फ्रेंड्स। तो इसका ऑप्शन सी सही है, एंड गेट। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूनिजंक्शन ट्रांजिस्टर का मुख्य कार्य क्या है? Option A relaxation oscillator, option B broadcast transmission, option C loud speaker amplifier, option D microphone input device. Channel को सब्सक्राइब भी करते रहिए और लाइक भी करते रहिए दोस्त, और साथ साथ शेयर भी करना ना भूलिए। तो इसका सही ऑप्शन होगा रिलैक्सेशन ऑक्सीलेटर, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर का मुख्य अनुप्रयोग क्या है? ऑप्शन ए वोल्टेज नियंत्रण डिवाइस, ऑप्शन बी धारा नियंत्रण device, option D positive feedback device, option D low input impedance device. तो फ्रेंड्स, इसका सही ऑप्शन ए है, वोल्टेज नियंत्रण डिवाइस। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, परिपथ में यक्स अंकित डिवाइस का नाम क्या है? आप ये परिपथ देख रहे हैं, तो यक्स से जो इंगित है उसका नाम क्या है? ऑप्शन ए संयोजक, option B no bolt coil, option C stop button, option D overload relay trip. तो इसका सही ऑप्शन होगा overload relay trip, option D सही आंसर जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए भैया, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों से। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल पैनल वायरिंग में वायरिंग एसेसरी का नाम क्या है? Option A DIN rail, option B G channel, option C grommets, option D raceway. तो ये जो देख रहे हैं ऑप्शन ए सही होगा, डीन रेल। इस पे हम एमसीबी को बैठाते हैं बिना स्क्रू के। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तारों को गुच्छा करने के लिए कौन से केबल बंधों का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए रेशम tie, option B PVC tie, option C nylon tie, option D cotton tie. तो केबल को बांधने के लिए हम नॉयलन टाई का प्रयोग करते हैं, अतः ऑप्शन सी सही आंसर जाता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पैनल बोर्ड असेंबली में किस उपकरण से बचा जाता है? Option A sensor, option B संकेत दीपक, ऑप्शन सी बिलगित स्विच और option D push button switch. तो सही इसका आंसर होगा सेंसर, ऑप्शन ए सही है। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, जे फैट में पिंच ऑफ वोल्टेज का क्या प्रभाव है? ऑप्शन ए कोई रिक्तीकरण क्षेत्र मौजूद नहीं है, ऑप्शन बी ड्रेन करंट शून्य हो जाता है, option C reverse bias voltage शून्य हो जाता है, ऑप्शन डी चैनल की चौड़ाई का अधिकतम मान है। तो फ्रेंड्स सही इसका आंसर होगा ड्रेन करंट शून्य हो जाता है, ऑप्शन बी सही है। तो चलिए फ्रेंड्स अगला देखते हैं क्वेश्चन, नियंत्रण ट्रांसफर ट्रांसफार्मर के साथ नियंत्रण पट क्यों प्रदान किए जाते हैं? ऑप्शन ए लोड करने के लिए रेटेड वोल्टेज बनाए रखने के लिए, ऑप्शन बी सहायक सर्किट संचालित करने के लिए, ऑप्शन सी रेटेड मुख्य आपूर्ति वोल्टेज बनाए रखने के लिए, ऑप्शन डी पावर सर्किट को कम वोल्टेज की आपूर्ति करने के लिए। तो फ्रेंड्स इसका सही ऑप्शन है बी सहायक सर्किट संचालित करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर के संचालन के लिए संयोजकों के सही अनुक्रम का संचालन कौन सा है? ऑप्शन ए है main star delta timer, option B star main timer delta, option C main timer delta star, option D star timer main और डेल्टा। तो इसका सही ऑप्शन बी होगा, स्टार मेन टाइमर डेल्टा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इन्वर्टर का कौन सा कार्य है, यानी इन्वर्टर क्या करता है। ऑप्शन ए देखते हैं, एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में परिवर्तित करता है। ऑप्शन बी डीसी वोल्टेज को एसी वोल्टेज में परिवर्तित करता है। ऑप्शन सी डीसी वोल्टेज को high voltage high DC voltage में परिवर्तित करता है। ऑप्शन डी एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में परिवर्तित करता है। तो फ्रेंड्स इसका सही ऑप्शन है बी, डीसी वोल्टेज को एसी वोल्टेज में परिवर्तित करता है। तो फ्रेंड्स लाइक भी करते रहिए, सब्सक्राइब भी करते रहिए और इसी तरह प्यार देते रहिए। धन्यवाद।